जय महाकाल दोस्तों, मैं बंटू शर्मा यूट्यूब के माध्यम से आप सबों को शिवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आपके जीवन में तमाम खुशियाँ आएँ और इसी शुभ अवसर पर आप सबों के बीच 360 का उखड़न तोड़न वराटी मंत्र प्रमाणित स्वयं सिद्ध मंत्र का प्रयोग लेकर आया हूँ। भगवान भोलेनाथ आपके जीवन में तमाम मुसीबतों को दूर करे। जो लोग परेशान हैं उन लोगों की हर एक परेशानियाँ दूर करें। वैसे तो जीवन में संघर्ष लगा ही रहता है, पर अपना भी कर्तव्य होता है कि इसमें हम लोगों को कोशिश ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग भी आए हैं ज़िंदगी सही तरीके से जीने के लिए, सुख शांति घर में परिवार में बनी रहने के लिए। तो इन मंत्रों का प्रयोग अच्छे कार्य हेतु ही किया जाना चाहिए और अच्छे कार्य के लिए ही इन मंत्रों को बनाया गया है। वराटी मंत्र में अच्छे मंत्र भी हैं, खराब तरीकों के भी मंत्र हैं, पर हमारे ओर से जो भी आपको प्राप्त होगा वो जन कल्याण हेतु ही मंत्र होगा। ये 360 का उखड़न तोड़न क्या है? इस उखड़न का मतलब होता है उखाड़ना। आपके घर में किसी भी तरह का अभिचार किया गया हो, जंतर गाड़ा गया हो, या तो शमशान में जंतर गाड़ा गया हो, कहीं भी गाड़ा गया हो, यह सभी को उखाड़ फेंकता है। तोड़न का मतलब किसी भी तरह का आपके ऊपर बंधन लगाया हो, चाहे किसी भी तरह का आपका पितरों का या आपके कुल देवी देवताओं का बंधन लगाया गया हो, दुकान में बंधन लगाया, सभी तरह को तोड़ देता है और उखाड़ के फेंक देता है। ये प्रमाणित मंत्र है और इसका प्रयोग टोने, उखाड़ने हेतु, तोड़ने हेतु, सभी अविचारों को फेंकने हेतु किया जाता है। और इस मंत्र की एक खास बात होती है, ये वराटी मंत्रों की, ये अगर एक बार चला दिया जाए ना ये पलटती है ना ये कटता है। बहुत मुश्किल है इसको काटना, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे देवी देवताओं का आन होती है और ऐसे ऐसे दुहाइयाँ होती है, ऐसे ऐसे शब्द यूज किए जाते हैं जो कि गुरुओं के द्वारा ये सभी उनकी शक्तियों से चलते हैं, उनके शब्दों से चलते हैं और बहुत ही तीव्र गति से काम करते हैं ये मंत्र। इन मंत्रों को गण मंत्र के साथ लेना चाहिए, ऐसे सिंगल भी ले सकते हैं आप, ऐसा कोई ये नहीं है। और इस मंत्र को जब जब भी वराटी मंत्र का प्रयोग करें, चाहे कोई भी सावर मंत्र का प्रयोग करें, प्रयोग करने के पश्चात अपने आप को दंडित ज़रूर करें, क्योंकि हम कौन होते हैं दुहाई देने वाले और हम कौन होते हैं उनको इतने कठोर कठोर शब्द बोलने वाले। सर्वप्रथम तो अपने आप को दंडित ज़रूर करना चाहिए, किसी को दान पुण्य करके, और क्षमा याचना ज़रूर करना चाहिए। और इस मंत्र का मैं प्रयोग बताता हूँ। इसको करना क्या है, किसी के ऊपर मान लिया जाए अभिचार कर दिया गया है या किसी तरह का खिलाया पिलाया है, चाहे उसके शरीर के कपड़े का, बाल का वस्तु प्राप्त कर पुत्तल बना करके उसके ऊपर कोई मूठ गाड़ता है या किसी तरह का घाव देता है, टोने लगाता है, तो इस मंत्र के द्वारा उस व्यक्ति को सात बार फूंक भी मार सकते हैं, सात बार पानी पर पढ़कर भी पिला सकते हैं, उसके ऊपर से सात नींबू का उतारा भी कर सकते हैं, सात लौंग पढ़कर भी उसे दे सकते हैं। अगर मान लीजिए अगर घर के ऊपर किसी का इस इस तरह का प्रयोग लगाया गया या दुकान के ऊपर, तो सात धान्य लेना है। सात धान्य का मतलब सात अनाज के दाने लेना है, उसके ऊपर इस मंत्र को इक्कीस बार पढ़ के अभिमंत्रित करना है। पूरे घर में इस दाने को पढ़ के बिखेर देना है, कोई कोना बचे ना। कैसा भी बंधन हो, कैसा भी करनी हो, गाढ़ा हो, समस्त नष्ट हो जाती है। और दोबारा फिर करने वाला भी सोचने में लगता है, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे पलटवार किए गए हैं कि अगर दोबारा कोई अगर उसके ऊपर करता है तो उलटवार उसी को लगता है। ये ऐसा होता है। इसके द्वारा आप घर के चारों कोनों में घेरा भी दे सकते हैं। ये स्क्रीन पर मैं मंत्र रखा हूँ, आप इसको पढ़ लें। एक तरह से इसको जंगी मंत्र भी कहा जाता है, क्योंकि ये मुंह तोड़ जवाब देता है। अच्छे अच्छे को हिलाकर रख देने वाला ये मंत्र है, जो कि बहुत ही बेजोड़ काम करता है। आप इसका प्रयोग करके खुद जान जाओगे कि ये मंत्र क्या है और कैसा चीज़ है। बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। इसमें जो भी चीज़ें आएंगी उसको सब चीज़ को तोड़ देता है। इस मंत्र में देखिए बहुत से ऐसे शब्द लिखे हैं जिसमें झाड़ तोड़े झुलूप तोड़े। झाड़ का मतलब होता है अगर किसी ने किसी वनस्पति का या किसी वस्तु का प्रयोग किया है तो उसको भी उखाड़ दे, तोड़ दे। अगर मान लीजिए किसी ने कुछ छींटा है तो छिटवाया है तो उसको भी तोड़ने का इसमें कहा गया है। अगर साथी तोड़े माने सिवार, अगर सिवार के वहाँ भी कुछ छिपा कर रखा है तो अगर किसी तरह का बंधन करके रखा है तो उसको भी तोड़ना है। किसी तरह का आपके घर में चौकी अगर किसी ने लगा दिया है तो उसको भी तोड़ने का लिखा कहा गया। तो इस तरह यह सभी तरह के जो भी आपके ऊपर अभिचार है उसे तोड़ देते हैं। और यह मंत्र जो है बहुत ऊंचे दर्जे का मंत्र होता है। और सबसे पहली बात, इन मंत्रों को इस तरह के मंत्र जल्दी मिलते नहीं। और दूसरी बात है कि मंत्र डालने की हर कोई हिम्मत भी नहीं करता, क्योंकि बहुत सारे ऐसे शब्द इसमें प्रयोग किए जाते हैं और इसमें ऐसे ऐसे शब्दों की आन लगती है कि लगता है कि कोई गाली है या कोई ऐसे बात है, इसलिए इनका लोग छुपा कर ही रखते हैं और बहुत सारे मंत्र जो है इसी तरह विलुप्त तो होते जा रहे हैं। एक छोटी सी मेरी तरफ से प्रयास है कि आप सबों के लिए जन कल्याण हेतु इन मंत्रों को उजागर करूं। ये प्योर मंत्र जो कि ओरिजिनल हज़ार परसेंट ओरिजिनल मंत्र मैं दे रहा हूँ, जो अपने गुरु के डायरी से जो मेरे लिखवाया गया है। और भी बहुत से मंत्र दूंगा, कात्री मंत्र अलग दूंगा, कात्रा मंत्र अलग दूंगा, भस्म का मंत्र अलग दूंगा, उसके बाद चौकी बैठाने का मंत्र अलग दूंगा, खींचने का मंत्र अलग दूंगा, खिंचवाने का मंत्र अलग दूंगा। बहुत तरह के मंत्र आएंगे जो आप सबों के बीच प्रस्तुति होगी। पूछा का भी मंत्र दूंगा। आप लोग इसी तरह बने रहें। मैं आशा करता हूँ कि सच और जो असली मंत्र हैं, ये एक आगाज़ है हमारा, शुरुआत है हमारा। ये आप लोगों के बीच में कुछ तो गुरु की कृपा से, कुछ मेरे भाइयों की कृपा से मैं उजागर कर रहा हूँ। कुछ ऐसे ऐसे मंत्र होंगे जो कि हर एक तरह के चीज़ों को उखाड़ फेंकेगा। जो भी अभिचारिक क्रिया है, जो भी मैली विद्या है, जो शमशानी क्रिया करते हैं, समस्त का तोड़ होगा। ये एक एक शब्द जो है ये सरस्वती का शब्द है, एक तरह से ब्रह्मा का शब्द माना जाता है। ब्रह्म ही है ये, क्योंकि शब्द को ही ब्रह्मा कहा गया है सही तरीके से माना जाए तो। क्योंकि शब्दों का प्रभाव अगर हम किसी व्यक्ति को भी बोलते हैं तो उस व्यक्ति का भी जवाब मिलता है, तो इसी तरह मंत्रों का भी जवाब आता है, ठीक है ना। तो कल शुभ योग है, आप इसको जागृत भी कर लीजिए। कम से कम 108 बार अगर जप लिया तो ये मंत्र जागृत भी हो जाती है और याद भी हो जाता है, क्योंकि ये थोड़ा बड़ा है। और अगर नहीं भी अगर याद होता है तो इसको कॉपी में लिख लें और उसके बाद देख देख कर भी अगर किसी को करते हैं कार्य तो ये कार्य संपन्न करता है। तो जय महाकाल, जय माँ कामाख्या, जय माँ तारा।